Hello friends, नमस्कार, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस YouTube channel technical classes में। दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ही विशेष है और इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि CNC simulator में नया प्रोग्राम बनाते कैसे हैं। दोस्तों, ऐसे तो बहुत लोग CNC simulator का वीडियो बनाए हैं, उन्होंने ये बताया है कि उसमें जो सेव्ड प्रोग्राम है उसको कैसे हम लोग ओपन करके मशीन को रन करते हैं, सिमुलेटर को कैसे डाउनलोड करते हैं। लेकिन शायद दोस्तों अभी तक किसी ने ये नहीं बताया है कि कोई नया प्रोग्राम डालकर और आप अपने CNC simulator में अपना प्रोग्राम कैसे रन कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि नया प्रोग्राम कैसे डालेंगे, उसके बाद जॉब कैसे सेलेक्ट करेंगे, फिर उसके बाद <coughs> टूल को कैसे सेलेक्ट करेंगे और उसको कैसे रन करेंगे। तो दोस्तों नया प्रोग्राम डालने के लिए सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं कि यहाँ से आपको ये जो क्रॉस के नीचे फाइल का बटन है इस पर क्लिक करते हैं, ठीक है। और इसको क्लिक जैसे ही करते हैं आपके सामने डिस्प्ले पे आ जाता है new project, open project, save project. आपको न्यू प्रोजेक्ट अगर यानी कि नया प्रोग्राम चालू करना है तो यहाँ न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करते हैं और यहाँ ये ग्रीन टिक क्लिक करने के बाद ये देखिए आपको कंप्यूटर जैसा एक स्क्रीन दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ आपका खुल के आ जाता है। यहाँ पे आप प्रोग्राम को एडिट कर सकते हैं। प्रोग्राम एडिट करने के लिए दोस्तों ये जो नीचे में कैलकुलेटर का साइन है इस पर क्लिक करते हैं और इसमें आपका कीबोर्ड आ जाता है। इसमें सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं कि ऊपर में देखिए यहाँ प्रोग्राम नंबर ऑलरेडी दिया हुआ है, यहाँ से हम लोग लिखना शुरू करते हैं और इसमें हम लोग लिखते हैं मान लीजिए एन वन, ठीक है, ये एंड ऑफ ब्लॉक हो गया, ये इंटर कर दिए, नीचे लाइन में आ गए। ऐसे ही दोस्तों हम लोग क्या करेंगे कि पूरा प्रोग्राम, तो दोस्तों हमने यहाँ पूरा कंप्लीट किया है, पूरा कंप्लीट प्रोग्राम जो है यहाँ इनपुट कर दिया है। अब इसको हम लोग क्या करेंगे कि इस प्रोग्राम के हिसाब से जॉब को सेलेक्ट करेंगे। दोस्तों इसमें हमने क्या किया है कि जी सेवेंटी वन के नेट साइकिल का यूज किया है और इसमें जॉब का जो हम लोग को मेजर ओडी बनाना है 90 एम एम का बनाना है। तो यहाँ से देखिए ये क्रॉस के नीचे फाइल है, फाइल के नीचे जो स्पाइंडल का चिन्ह दिया है इस पर क्लिक करते हैं और यहाँ से हम लोग जॉब का डाया सेट करते हैं और लेंथ सेट करते हैं, ठीक है। यहाँ देखिए जॉब में आप जिस हिसाब से मशीन में आप जिस हिसाब से प्रोग्राम डाले हैं, जिस ड्राइंग के हिसाब से, उसके हिसाब से यहाँ पे हम लोग जॉब सेलेक्ट करते हैं। यहाँ तो लेंथ है, लेंथ आपको जितना लंबा आपका लेंथ चाहिए यहाँ से आप लेंथ ले सकते हैं, ठीक है। और यहाँ से उस जॉब का ओडी ले लेंगे, ये आपका जॉब का ओडी हो गया। इसके बाद आप टूल को सेलेक्ट करेंगे। टूल देखिए अब हमारा टूल का ऑप्शन खुल गया है और इसमें हम लोग क्या करते हैं, इसमें हम लोग उसी टूल को सिलेक्ट कर सकते हैं जिसमें लॉक नहीं है, ठीक है। यहाँ हम लोग इसमें से जो भी टूल चाहिए हम लोग इसमें से चूज करेंगे। देखिए मान लीजिए हम लोग को यहाँ इस टूल का वर्क करना है तो इस टूल को हमने यहाँ पे स्क्रॉल करके जैसे उंगली से दबा के यहाँ पे ला दिया, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हम लोग क्या करेंगे कि फिर ये कंप्यूटर वाला जो स्क्रीन है इस पर क्लिक करेंगे। अब देखिए आपका प्रोग्राम है, आपका टूल भी इसमें आ चुका है, जॉब भी सिलेक्ट हो चुका है। अब इसको हम लोग चालू करना है, तो चालू करने के लिए बस ये जो प्ले बटन है ना, जो ऑडियो प्ले या वीडियो प्ले जैसा बटन होता है, इसको हम लोग क्लिक करेंगे और आपका देखिए ये मशीन जो है, अब देखिए आपका मशीन जो है स्टार्ट हो गया है, आपका टूल जो है मटेरियल को कटिंग करना स्टार्ट कर चुका है। देखिए कितना आसानी से आपका टूल मटेरियल को कटिंग कर रहा है और आपको महसूस हो रहा है कि आपके हाथ में जो मोबाइल है उसके अंदर CNC मशीन है और आपका जॉब को जो बना रहा है। तो दोस्तों आप अगर प्रोग्रामिंग सीख रहे हैं तो आप अपने मोबाइल में ज़रूर CNC simulator apps को लोड कीजिए और उसमें आप अपना प्रोग्राम बनाकर प्रैक्टिस कर सकते हैं। दोस्तों ये बहुत ही अच्छा ऐप्स है और आपके पास सुनहरा मौका है प्रैक्टिस करने के लिए। तो दोस्तों आशा करते हैं वीडियो आपको बहुत ही पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों में शेयर कीजिए और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। ओके दोस्तों, वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।